और पटना में H3N2 influenza virus का एक केस मिलने के बाद अब पूरे बिहार में अलर्ट जारी कर दिया गया है। पटना में आरएमआरआई के साथ एम्स में भी अब इसकी जांच शुरू हो गई है। साथ ही दूसरे अस्पतालों को भी अलर्ट पर रखा गया है। इस खतरनाक वायरस को लेकर पटना के अस्पतालों की तैयारी कैसी है, इसका जायजा लिया हमारे संवाददाता रजनीश सिन्हा ने।
H3N2 influenza को लेकर बिहार में भी अलर्ट है। एक मरीज के पॉजिटिव पाए जाने के बाद बिहार के तमाम बड़े अस्पतालों में तमाम तैयारियां की जा रही है। आरएमआरआई के बाद पटना एम्स में भी अब जांच की सुविधा कर दी गई है और पटना के पीएमसीएच और आईजीएमएस को स्टैंड बाय पर रखा गया है। यहाँ भी देखिए आइसोलेशन वार्ड्स जो हैं वो रेडी किए जा रहे हैं। जो तमाम आइसोलेशन वार्ड्स हैं वो रेडी किए जा रहे हैं, वहाँ पर तमाम तैयारियां की जा रही हैं। जो तैयारियां हैं वो इसलिए हैं कि अगर इन्फ्लुएंजा से पीड़ित कोई व्यक्ति आता है और ज़्यादा उसकी सीरियस कंडीशन होती है तो आईसीयू की बाकायदा व्यवस्था की गई है। यहाँ पर डॉक्टर पल्लवी हमारे साथ है। मैम, इस इन्फ्लुएंजा को लेकर किस तरीके की तैयारी आप लोगों ने?
हमारे पास यहाँ पे तैयारी बहुत चाक चौबंद है। हमने यहाँ पे अगर सीरियस मरीज़ अगर सीरियस होते हैं क्रिटिकल, उसके लिए हमारे पास मॉनिटर, वेंटिलेटर सारी सुविधाएं हैं। अगर हमें पेशेंट को इंटुबेट करने का भी ज़रूरत पड़े तो हम इंटुबेट करके वेंट पे डाल सकते हैं, इसलिए हम वेंट और सारी दवाइयों से लैस है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है।
मतलब ये आपने मॉनिटर लगाया हुआ है, ये जो वेंटिलेटर मशीन है, यहाँ पर देखिए, यहाँ मॉनिटर है, ऑक्सीजन के पाइप सारे रन किए हुए हैं और ये जो है आइसोलेटेड चैम्बर्स बनाए गए हैं आईसीयू के।
ये वेंटिलेटर मशीन है, ऑक्सीजन
कारण ये है कि जो अगर ज़्यादा इन्फेक्टेड पेशेंट है तो उससे बाकी लोग इन्फेक्टेड
एक एक पेशेंट से दूसरे को इन्फेक्शन ना हो इसलिए, और हमारे स्टाफ के लिए भी आ, मतलब प्रोटेक्टिव गियर्स लेकर के ही वो लोग यहाँ पे आएंगे।
प्रिकॉशंस ले। तमाम लोगों को प्रोटेक्टिव गियर्स जो भी हैं देखिए वो मास्क में है, बिना मास्क के किसी को रहना नहीं है यहाँ पर। और ये आइसोलेशन चेम्बर्स जो हैं ये अलग अलग देखिए चेम्बर्स हैं। यहाँ पर आपको आइसोलेशन टू दिखेगा, यहाँ आइसोलेशन थ्री दिखेगा। तो इस तरीके से chambers isolation one, isolation two, isolation three, isolation four, ये जो तमाम नंबरिंग्स है ये आईसीयू के नंबरिंग्स हैं। तो जिस तरह से H3N2 के पेशेंट्स की खबरें आ रही हैं, अगर कम आप कम तकलीफ है तो वो घर में भी बहुत लोग अपना इलाज करा रहे हैं, तकलीफ बढ़ रही है तो हॉस्पिटल्स आ रहे हैं, हॉस्पिटल्स में अलग अलग तरह की व्यवस्था है। लेकिन जो भी सीरियस पेशेंट आएंगे उसके लिए पटना के आईजीआईएमएस में आइसोलेशन चेम्बर्स तैयार कर दिए गए हैं। वीडियो जर्नलिस्ट सत्येंद्र के साथ रजनीश सिन्हा, न्यूज़ नेशन, पटना।